अग्रेसिव नहों जान देदेंगे इसके लिए ज्या बात करें आप प्यों क्यों और अक्साचिन को भारत देश का हिस्सा नहीं मानते क्या बात कर रहे हैं तो भाई साब कभी कभी आईसी फिल्म बनती है आर्टिकल 370 जैसी क्या फिल्म है दोस्तों बहुत खो तो दोस्तों आर्टिकल 370 दोजार चोविस की हिंदी लैंग्वेज पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म है दोस्तों कास्टिंग में हमें यामी गौतम, प्रिया मनी, अरुन गोयल और किरन करमारकर जैसे एक्टर देखने को मिलेगे आर्टिकल 370 का डिरेक्शन आदित्य सुहास जा दोस्तों हमारे सबके चाहिते प्रभु श्री राम का किरदर निभाने वाले अरुन गोयल जी इस बार पीम नरेंद्र मोदी जी के रोल में देखने को मिलेगे हेलो दोस्तों दकैसे आप सब मेरा नाम है अंकुष और आपका साओगते आपके अपने सिन्नी रिवी चैनल पे दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हो या फिर अभी तक की चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और लाइक भी कर दोस्तों आर्टिकल 370 में यामी गोतम हमें Intelligent Film Officer के रोल में देखने को मिलेगे उनके अक्टिंग ला जाओवे दोस्तों यामी गोतम 2023 की OMG 2 में लायर के किरदार में थी ओयम जी टू में भी उनके अक्टिंग का भी शांदार थी और आर्टिकल 370 में तो उन्होंने दिल जीत लिया फिल्म में हमें दिखाया है 2016 के कश्मिर के अशांति के बाद लोकल एजेंट जुनी हकसर को एक सिक्रेट मिशन मिलता है बाय राजेश्वरी राजेश्वरी जी का सिक्रेट मिशन आर्टिकल 370 को निरस्तर करके आतंगवाद और संगश्पूर्ण अरतय व्यवस्ता को समाप्त करना है फिल्म में हमें दिखाया है आर्टिकल 370 के टाइम में कैसे कुछ बरश्ट पॉलिटिशन अपने काम के लिए आतंगवाद को बढ़ावा देते थे और वहां के लोकल सिविलेंस को कैसे अपने मतलब के लिवस करना जैसे फत्तर बाजी करना या फिर पोलिस पर हमला करना दोस्तो आर्टिकल 370 का एक डालग काभी फेमस हुआ है क्या बात करते हो जान दे देंगे कश्मीर के लिए ओल ओवर देखा जायतो फिल्म में सब भी अक्टर का काम लाव जाव है आज हम डिबी की रेटिंग की बात करें तो 10 आउट ओप 8.7 है आई परसनली तो दोस्तो आज के वुडियो में बस इतना ही चैनल को सबस्क्राइब करिए वुडियो को लाइक करिए और कमेंट्स में बताई कि आपको वीडियो कैसा लगा तो मिलता हूँ आपको नेक्स वुडियो में तब तक के लिए बाबाय जय हिन